Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज आपके सामने फिर मैं एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन लेके आया हूं जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, जैसा कि हम पढ़ रहे हैं BSc part one, BSc first year और सेमेस्टर हमारा कौन सा है, सेमेस्टर भी हमारा फर्स्ट है। Okay, sorry, BSc part one semester one, जिसमें हमने अभी तक चार पांच क्वेश्चन कर लिए हैं। वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो पीछे वाले जो वीडियो हमारे हैं उनको आप देख सकते हैं। ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बीएससी पार्ट वन सेमेस्टर वन के लिए। आज हम लेके आए हैं आपको एक बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे सामने है, इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए कॉपी पेन उठा के तैयार हो जाइए और लिखना शुरू कर दीजिए। साथ साथ में आप लिखते रहना और समझते रहना। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। कह रहा है संयोजी बंध सिद्धांत से आप क्या समझते हो, इसकी व्युत्पत्ति कीजिए, यानी कि इसका पूरा हमें डेरिवेट डेरिवेटिव जो है वो पूरा हमें इसको ड्राइव करना है। ठीक है, तथा इसकी सीमाओं के बारे में जानकारी दीजिए। अब हमें पूरा पहले व्याख्या करना है, बताना है कि जो हमारा संयोजी बंध सिद्धांत क्या होता है, यानी कि क्या समझते हैं आप BVT. ठीक है, BVT valence bond theory, इसी को कहते हैं संयोजी बंध सिद्धांत। इसको क्या क्या कहते हैं पहले ये बताना है, उसके बाद कह रहा है इसकी व्युत्पत्ति कीजिए, इसको मतलब ड्राइव करना है। ठीक है, उसके बाद कह रहा है सीमाओं के बारे में जानकारी जानकारी दीजिए, इसकी सीमाएं भी बतानी है कुछ क्या होती हैं। कह रहा है what do you understand by valence bond theory BVT, BVT से आप क्या समझते हैं, derive it and explain its limitations, इसको इसकी व्युत्पत्ति कीजिए और इसकी सीमाओं को जो है बताइए, ये कह रहा है। चलिए देखते हैं क्या है इसकी व्युत्पत्ति और क्या है इसकी सीमाएं और हम BVT से क्या समझते हैं। ओके, चलिए, तो ये जो BVT था हमारा, BVT BVT, इसको सबसे पहले किसने दिया था, हिटलर नामक वैज्ञानिक ने, H I T L E R, Hitler ने दिया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। BVT हिटलर ने उन्नीस सौ सत्ताईस में दिया था। कह रहा है यह सिद्धांत हिटलर तथा लंदन ने उन्नीस सौ सत्ताईस में दिया था। बाद में इस सिद्धांत को पॉलिंग तथा स्टेलर, अब ये दो इंपॉर्टेंट हैं, कौन, पॉलिंग तथा स्टेलर, स्लेटर, सॉरी स्लेटर, पॉलिंग तथा स्लेटर ने इसको क्या कर दिया था, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया था। इस सिद्धांत के मुख्य बिंदु निम्नलिखित हैं। अब ये क्या बताता है, इनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। इन्होंने मॉडिफाई किया करा था। बेसिकली जो हमारा BVT है, BVT क्या बताता है, यानी कि जो हमारे दो परमाणु हैं, कोई भी हमारे दो परमाणु, उनके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कैसे बन, वो केवल उसी को व्याख्या करता है ये BVT. ठीक है, यानी कि बैलेंस बॉन्ड सिद्धांत, दो परमाणुओं के बीच में बंध किस तरह से बनता है और वो बॉन्ड कौन सा होता है, संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉनों से बनता है, तो हम उसको क्या, क्या, क्या कहते हैं संयोजी बंध। ठीक है, तो ये केवल उसी की व्याख्या करता है। लेकिन अब ये दो वैज्ञानिक और आए थे, इसमें कौन कौन, पॉलिंग और स्लेटर। इनने क्या काम करा, इनने इसको, ये जो बॉन्ड बनता है, इनने मान लिया चलो ठीक है बनता है, लेकिन ये किस तरह से बनता है, इसकी क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, क्या ये बना हुआ बॉन्ड जो है पूरा प्योर कोवेलेंटली होता है या इसमें कुछ जो है आयनिक करैक्टर पाए जाते हैं। बस इसी को इन्होंने जानने के लिए ये दो वैज्ञानिकों ने इसको थोड़ा मॉडिफाई कर दिया था, इसी के बारे में पता लगाया था, ठीक है। तो वही हमें आगे पढ़ना है। इस सिद्धांत के बिंदु निम्न है, तो क्या क्या है उनको हम एक एक करके बात करते हैं। कह रहा है साई ए, साई ए तथा साई बी दो परमाणु ए तथा बी के अलग अलग तरंग फंक्शन हैं जो पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन होगा। अब ये देखो, ये देखो जो साई लिखा हुआ है ये क्या डिनोट कर रहा है, ये कोई सिस्टम ले लिया उसका क्या कर रहा है, ये तरंग फंक्शन बताता है, ठीक है। जो हमारा परमाणु होता है वो दोनों की तरह काम करता है, वेव की तरह काम भी करता है और पार्टिकल्स की तरह काम करता है। तो यहाँ पर इन्होंने परमाणु को किस किस रूप में ले रख ले रहे हैं, यहाँ पर ये वेव मार रहे हैं, ठीक है, तरंग के रूप में परमाणु को इन्होंने माना है और उसी पर ये, ये जो थ्योरी है इसको उसी के हिसाब से इन्होंने समझाया, ठीक है। तो ये जो साई है ये क्या है, तरंग फंक्शन है, ठीक है। अब दो परमाणु हमारे पास एच ए सॉरी ए और बी, इन दोनों का तरंग फंक्शन क्या होगा, साई ए साई बी, ठीक है। तो कुल कह रहा है तो पूरे सिस्टम का, पूरे सिस्टम मतलब कि जो बना हुआ हमारा सिस्टम होगा, मान लो एच वन प्लस टू मिलके क्या बना रहे हैं, एच टू, तो ये सिस्टम हमारे पास ये अलग सिस्टम है, ठीक है। इनका क्या होगा, साई वन और साई टू, तो ये जो नया हमारा सिस्टम बनेगा इसका क्या हो जाएगा, psi one into psi two. तो यही कह रहा है ये जो अलग अलग तरंग फंक्शन है वो पूरे सिस्टम का अगर हम तरंग फंक्शन की बात करें तो साई बराबर क्या हो जाएगा, इन दोनों का मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है। इनका दोनों का हम क्या कर देंगे, मल्टीपल कर देंगे, यानी कि साई इक्वल टू क्या हो जाएगा, psi A plus psi B, जो कि साई ए किसका, ये हमारा एच ए मॉलिक्यूल है हमारे पास, एच सॉरी परमाणु है हमारे पास, इसका तरंग फंक्शन है। और जो बी है साई बी वो किसका होगा, एच बी परमाणु का हमारे पास साई फंक्शन होगा, ठीक है। तो ये मिलके क्या बना लेगा, एच ए और एच बी, तो ये बन जाएगा हमारे पास एक नया सिस्टम जिसका हम क्या, जिसका फंक्शन क्या होगा हमारा, साई ए साई बी, ठीक है। तो साई क्या कह रहा है, साई कुल तरंग फंक्शन है। दूसरा कह रहा है, तो कहने का तात्पर्य क्या हुआ, यानी कि जितने भी परमाणु होंगे उनका जो तरंग फंक्शन होगा वो, उनका जो तरंग फंक्शन होगा, अगर हम पूरे सिस्टम की बात करेंगे तो क्या होगा, उनका गुणन हो जाएगा, ठीक है। उन दोनों का हम क्या कर देंगे, मल्टीपल कर देंगे, हमें पूरे सिस्टम का जो तरंग फंक्शन प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो दूसरा कह रहा कह रहा है यदि यदि एक के कई सारे तरंग function psi one, psi two, psi three, psi n हो तो सिस्टम का सत्य तरंग फंक्शन यानी कि पूरे सिस्टम का नेट तरंग तरंग फंक्शन क्या होगा, नेट तरंग फंक्शन यानी कि कुल तरंग फंक्शन वो कैसा होगा, लीनियर कॉम्बिनेशन से प्राप्त होगा। यानी कि जो हमारे पास psi one, psi two and so on psi n तक अगर हमारे पास तरंग फंक्शन होंगे तो टोटल सिस्टम, पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, उनका लीनियर कॉम्बिनेशन कर देंगे, यानी कि हम उनको लाइन वाइज सबको क्रमशः जोड़ देंगे, तब हमें क्या मिल जाएगा, पूरे सिस्टम का फंक्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मान लो टोटल साई क्या हो जाएगा, psi C one plus psi C two psi one, sorry psi equal to क्या हो जाएगा, C one psi one plus C two psi two plus C three psi three and so on, यानी कि इसमें बीच में हमारी गिनती कहाँ तक है, साई एन, सी एन और साई एन तक। इतने हमारे पास <clears throat> बहुत सारे परमाणु हैं जिनके तरंग फंक्शन अलग अलग हैं, तो हमें उनको क्या कर देंगे, सबको जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा, पूरा जो है टोटल, यानी कि टोटल तरंग फंक्शन की अगर हम बात करें तो हमें प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, मान लो हाइड्रोजन परमाणु या कोई और परमाणु, हमारे पास बहुत सारे परमाणु हैं, ठीक है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, तो इनका अगर हम तरंग फंक्शन निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, इनको एक लाइन में जोड़ देंगे। ठीक है, एक प्रॉपर लाइन में हम इन सब सभी के तरंग फंक्शन को ऐड कर देंगे और हमें टोटल तरंग फंक्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर ये जो सी लिखा है ये क्या बताता है, ये सी वन तथा C two C three mixing coefficient हैं। कोफिशिएंट क्या होता है, जैसे कोई संख्या, ठीक है, इसको हम गुणन गुणन कहते हैं, ठीक है, गुणक होता है किसी संख्या का। मान लो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हाइड्रोजन की, इसके आगे अगर मैं यहाँ पर दो लिख दूँ तो यही दो क्या कहलाएगा, कोफिशिएंट कहलाएगा किसका, हाइड्रोजन का। तो इसी तरह से जो साई वन है, साई टू है, साई थ्री है, इसके आगे परमाणु, ये साई वन साई टू ये परमाणु का ही फंक्शन है, तो हाइड्रोजन वन माने, हाइड्रोजन टू माने, hydrogen three and hydrogen N, तभी हमें निकालेंगे psi one psi two psi three and psi n. तो ये जो हाइड्रोजन वन टू थ्री है, इनके आगे कोई संख्या भी हो सकती है, टू एच थ्री एच इस तरह से, तो वही क्या ले, ले लिया इन्होंने, सी। ये क्या बता रहा है, कोफिशिएंट को बता रहा है, ठीक है, सी। इसके बाद कह रहा है हिटलर और लंदन ने इस सिद्धांत को हाइड्रोजन अणु के स्थायित्व की व्याख्या करने के लिए प्रयोग किया था। अब ये दो वैज्ञानिक थे, हिटलर और लंदन। हिटलर और लंदन, इन्होंने क्या करा था, इन्होंने इस सिद्धांत को BVT, बैलेंस बॉन्ड सिद्धांत को इन्होंने हाइड्रोजन अणु के स्थायित्व की व्याख्या करने के लिए प्रयोग किया था। इन्होंने देखा था कि जो हमारा हाइड्रोजन अणु होता है H2, इस ये कितना स्थायी है, कितना स्टेबल है, इनके बीच में बनने वाला बॉन्ड कैसा है, कोवेलेंट है या आ, हमारा कैसा है, आयनिक है। इसी को जानने के लिए इन्होंने किसका प्रयोग किया था, हाइड्रोजन परमाणु, हाइड्रोजन अणु ले लिया था इन्होंने, ठीक है, इसकी व्याख्या के लिए। अब देखो किस तरह से इसकी व्याख्या कर रहे हैं। कह रहा है हाइड्रोजन अणु के लिए संयोजी बंध सिद्धांत, संयोजी बंध BVT किसके लिए, hydrogen, BVT for hydrogen molecule. तो ये BVT हमारी किसके लिए हो जाएगी, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए हम बात करेंगे BVT की, ठीक है। तो valence bond theory hydrogen पर हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए क्या कहती है, कह रहा है हाइड्रोजन अणु दो परमाणु, दो हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन परिवर्तन की संभावना होती है। अब भाई जो हमारा हाइड्रोजन अणु होता है उसमें दो परमाणु होते हैं हाइड्रोजन के, उन दोनों परमाणुओं में जो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनों का परिवर्तन होता है वो दो तरह से हो सकता होता है, ठीक है। भाई हाइड्रोजन जब अपने इलेक्ट्रॉनों को एक्सचेंज करेगा एक दूसरे के साथ तभी उनके बीच में बॉन्ड बनेगा। अब वो एक्सचेंज दो तरह से हो सकता है, ठीक है। वो कौन से दो तरह हैं, कह रहा है इसलिए इसकी दो संभाव दो संभावित संरचनाएं हो सकती हैं। जब हम दो तरह से इलेक्ट्रॉनों को एक्सचेंज कर सकते हैं तो उनकी दोनों संभावनाएं अलग अलग हो सकती हैं, जो कि एक जैसी होती हैं। अब दोनों कैसे होती हैं, आइडेंटिकल, मतलब एक जैसी होंगी, दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होगा। हम दोनों को बता नहीं सकते ये फर्स्ट है या ये सेकंड केस है, जिन्हें हम इस तरह से देखेंगे, ठीक है, जिन्हें नीचे दर्शाया गया है। मान लो ये हमारा क्या है, वन हाइड्रोजन, ये क्या है हमारा हाइड्रोजन ए, हमारे पास दो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन, तभी हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बनेगा H2, ठीक है। तो ये हमारे पास दो हाइड्रोजन है, सॉरी ये, तो ये हमारे पास दो हाइड्रोजन हो गए। अच्छा, ये दो हाइड्रोजन, एक ये और दूसरा ये। अब ये दोनों हाइड्रोजन, भाई ये हाइड्रोजन आपको कैसे पता कि पहला हाइड्रोजन यही है या पहला हाइड्रोजन ये है? तो इसमें दो पॉसिबिलिटीज होती हैं। एक बार हम इसको पहला हाइड्रोजन मान लेते हैं, एक बार हम क्या करते हैं दूसरे को पहला हाइड्रोजन मान लेते हैं, ठीक है। एक बार हम किसको मान लेते हैं, एक बार हमने इसको पहला हाइड्रोजन मान लिया, एक बार हमने इसको पहला हाइड्रोजन मान लिया। जब इसको आप पहला मानोगे तो इसको दूसरा मानोगे, जब इसको पहला मानोगे तो इस वाले को दूसरा मानोगे। तो ये दो कंडीशंस हो सकती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज करने की। तो इसमें देखो लो, ये पहला हाइड्रोजन है, ये हमारा दूसरा हाइड्रोजन, तो ये हाइड्रोजन ए है, हाइड्रोजन इसको हमने नाम दे दिया ए, और ये जो ऊपर है ये क्या है, इसका इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन ए पे इसका अपना खुद का एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। और ये हमारा हाइड्रोजन बी है, इसको हमने कह, कह दिया हाइड्रोजन बी। तो इसके ये इलेक्ट्रॉन, इस पे कौन सा इलेक्ट्रॉन है, इस पे दूसरा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अभी हमें पता नहीं कि पहला इलेक्ट्रॉन हम इसको दें या इस वाले हाइड्रोजन को दें, तो हमने एक एक को किसी को पहला दे दिया और एक को बचे हुए को हमने दूसरा दे दिया। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, अभी हमने जो ए को पहला दिया था इलेक्ट्रॉन, अब हम ए को क्या कर सकते हैं, ए को हम दूसरा इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं और बी को हम क्या कर सकते हैं, इसको इसको हम पहला इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं। तो ये दो कंडीशंस हमारे सामने आ जाती हैं, ठीक है।
ये दो संभावनाएं होती हैं जिससे कि इलेक्ट्रॉनों की परिवर्तन होता है। तो इसका ये जो पहला हमारे पास सिस्टम है एच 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 ए वन, तो एच ए वन का जो फंक्शन होगा वो क्या होगा, psi A one, one electron है इसका, ठीक है। और जो सेकंड है हमारे पास एच बी टू, तो इसका क्या होगा, साई बी टू, टू क्या है, ये इलेक्ट्रॉनों को दर्शा रहा है, ठीक है। ऐसे ही इधर हम बात करें साई ए टू, तो इसका क्या हो जाएगा, H two H A two, ये दो इलेक्ट्रॉन इस पे, पहले एच ए के पास एक था, अब एच ए के पास कितने हो गए, दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इसका फंक्शन क्या हो जाएगा, साई ए टू। और फोर्थ क्या हमारा H B one, one electron आ गया, पहले बी के पास दूसरा था इलेक्ट्रॉन, अब बी को हमने पहला इलेक्ट्रॉन दे दिया, ठीक है। तो इसका फंक्शन क्या आ जाएगा, साई बी वन। तो इस तरह से ये चार कंडीशंस हमारे सामने मिल जाएंगी। माना साई वन और तथा साई टू संरचना एक तथा दो के तरंग फंक्शन है। अब ये संरचना एक और दो, एक और दो ये आपको अभी ग्राफ में देखने को मिलेंगी, ठीक है। ग्राफ में आपको देखने को मिलेंगे कि ये संरचना एक और ये संरचना दो हमारी क्या है। अच्छा, तो इसी तरह से आपकी ये जो पहली संरचना होगी इसको हम एक संरचना कहेंगे, इसको हम क्या कहेंगे, संरचना दो। ये ग्राफ अभी आपको आगे आएगा, ठीक है, उससे हम क्लियर कर देंगे संरचना एक और संरचना दो क्या होती है। अगर हम बात करें साई वन की, तो ये जो साई वन हमारा आएगा, यानी कि फर्स्ट केस के लिए अगर हम बात करें तो फर्स्ट केस में क्या आएगा, फर्स्ट केस हमारा क्या, फर्स्ट केस यही तो है यहाँ तक। पहले केस में हमने क्या माना था, एच वन एच ए को हमने एक इलेक्ट्रॉन दिया था, एच बी को हमने दो इलेक्ट्रॉन दिए थे, तो ये हमारा फर्स्ट केस हो गया। अगर इसका टोटल साई फंक्शन निकालेंगे तो हम क्या आ जाएगा, टोटल साई फंक्शन इसका क्या आ जाएगा, साई वन इक्वल टू क्या आ जाएगा, साई ए वन और साई बी टू, तो ये आ जाएगा हमारा फर्स्ट। इसको हमने नाम क्या दे दिया, थर्ड। इससे ऊपर हमारे जो दो इक्वेशंस हैं उनको हमने एक और दो नाम दे दिया, ठीक है। ये साई इक्वल टू क्या होता है, psi A dot psi B, और टोटल साई कैसे निकालेंगे, C psi one plus C two psi three psi two plus C three psi three plus C N psi N. ये सेकंड हमारी हो गई, ये क्वेश्चन फर्स्ट हो गई, ठीक है। अब हमने नीचे वाले क्वेश्चन को नाम दे दिया थर्ड। अब हम बात करें जो हमारा सेकंड सिस्टम है, सिस्टम दो, तो ये सिस्टम दो दूसरा कौन सा था हमारा, इसको हमने हाइड्रोजन ए को दूसरा इलेक्ट्रॉन दे दिया था और हाइड्रोजन बी को एक इलेक्ट्रॉन दे दिया था, ये हमारी सेकंड कंडीशन है। तो इसको हमने क्या करेंगे, इसको साई ए का क्या हो जाएगा, साई ए पे कितने इलेक्ट्रॉन आ गए, दो इलेक्ट्रॉन, और साई बी पे कितना इलेक्ट्रॉन आ गया, एक इलेक्ट्रॉन। तो इसको भी एक नया नाम दे दो, ठीक है, फोर्थ इसको हमने नाम दे दिया। अब कह रहा है सिस्टम के सत्य तरंग फंक्शन निम्नलिखित समीकरण द्वारा निकाला जाता है। जो हमारा पूरा सिस्टम होगा, चार हमारे पास दो कंडीशंस बन रही थी, उनका पूरे का अगर हम फंक्शन फंक्शन निकालेंगे तो वो कितना आएगा, वो हम किस तरह से निकालेंगे, वो हमारा हो जाएगा साई, ठीक है, साई टी की अगर हम बात करें, साई टी लिख दो या एस साई लिख दो, सिस्टम का पूरा साई, ठीक है, साई सॉरी साई टी या आप लिख सकते हो साई एस, सिस्टम का साई, ठीक। तो हम किस तरह से इसको निकालेंगे, तो इसको हम इस तरह से निकाल सकते हैं। देखो ये मान लो हमने क्या ले लिया साई, ठीक है, तो साई अगर हम टोटल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा C one psi one plus C two psi two. ये सी वन सी टू क्या है, कोफिशिएंट है, coefficient C I E N T coefficient, ठीक है, गुणक है ये। तो अब देखो C1 तो C1 आया और साई वन हमारा कितना आया, साई वन हमारा ये आया, साई वन क्या आ गया हमारा ये आ गया, साई वन इक्वल टू क्या हो जाएगा psi A one dot psi B two. अब इसको उठा के रख दो साई ए वन की जगह पे, तो क्या हो जाएगा psi equal to C one तो सी वन रहेगा, साई वन की जगह पे हमने उसको उठा के रख दिया, ठीक है, थर्ड वाली इक्वेशन को। तो थर्ड वाली इक्वेशन में हमारा क्या है psi one A psi A one dot psi B two, इसके पास दो electron, plus C two C two रहेगा, ठीक है, कोफिशिएंट सेम रहेगा, और इसका ये जो साई सेकंड है ये हम यहाँ से लिखेंगे, साई सेकंड क्या हो जाएगा हमारा psi A two dot psi B one, तो ये हो जाएगा हमारा psi A two dot psi B one. इसको हम एक और नया नाम दे देंगे, ठीक है, फिफ्थ नाम इसको हमने दे दिया। तो ये हमारा क्या आ गया, टोटल फंक्शन आ गया, ठीक है, किसी सिस्टम का, जहां कह रहा है C1 और C2 mixing coefficient है किसके, हाइड्रोजन अणु के लिए। तो जो हाइड्रोजन अणु है हमारा उसके ये क्या है C1 C2 mixing coefficient है, ठीक है, यानी कि मिश्रित गुणक है। क्या है, मिश्रित गुणक, यानी कि पता नहीं है कि जो C1 है वो हमारा कौन से हाइड्रोजन का और जो C2 है वो हमारा कौन से हाइड्रोजन का है, ठीक है। चलिए इसको हम मान लेते हैं कि जो हमारा C1 है वो अगर पॉजिटिव है और जो C2 है वो प्लस माइनस का हो। C1 बराबर कैसा होगा हमारा पॉजिटिव, और अगर हम C2 की बात करें तो ये कैसा हो जाएगा प्लस और माइनस, ये दोनों कंडीशंस को दिखा सकता है, ठीक है। इस केस पे हम इसको आगे देखते हैं क्या कहता है। कह रहा है अगर इफ C बराबर क्या होगा प्लस, C2 बराबर भी प्लस होगा, एक कंडीशन ऐसी होगी जिसमें दोनों प्लस के होंगे, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या होगी जिसमें C बराबर प्लस होगा हमारा, लेकिन C2 बराबर कैसा होगा माइनस का होगा, ठीक है। तो इससे देखो साई के मान क्या हो जाएंगे, तब साई के दो मान प्राप्त हो सकते हैं। कौन कौन से मान प्राप्त होंगे चलिए देखते हैं। एक बार ये माइनस का क्या कर देगा, माइनस कर देगा, और पहले तो प्लस आई तो दोनों में क्या हो जाएगा प्लस। तो साई अगर हम एस की बात करें तो साई एस क्या हो जाएगा, सी वन हमारा सी वन था और psi A psi A one psi B two plus C two psi A two और साई बी वन, यही था ऊपर हमारा। इसको हमने एक और नया नाम दे दिया, ठीक है, समीकरण नंबर सिक्स हमने इसको दे दिया। नेक्स्ट हमारा कह रहा है अगर हम बात करें बी दूसरी कंडीशन की, ठीक है, तो दूसरी कंडीशन में क्या हो जाएगा ये, तो दूसरी कंडीशन में क्या हो जाएगा C one psi A one psi B two minus, अब यहाँ पे क्या आ जाएगा ये माइनस का चिन्ह आ जाएगा, ठीक है। ये जब हम एक माइनस का लेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस का चिन्ह आ जाएगा। तो C two psi A two dot psi B one, एक हम इसको भी एक नया नाम दे देंगे। तो हमारे पास कितनी क्वेश्चंस प्राप्त हो गई, सात क्वेश्चंस हमें यहाँ से प्राप्त हो गए, ठीक है, एक एक करके। तो पहला हमारा एक क्वेश्चन कौन सा था, पहला क्वेश्चन ये बता रहा था कि कुल साई फंक्शन कितना होगा किसी सिस्टम का। तो कुल साई फंक्शन क्या होगा, हम उसके जो साई फंक्शन होंगे उस सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें कुल साई फंक्शन मिलेगा। इसको हमने नाम दे दिया था वन। दूसरा कह रहा है, दूसरा कह रहा है कि जो भी जो हमारे साई फंक्शन अगर एक से ज़्यादा होंगे तो हम उनका पूरे सिस्टम का साई फंक्शन किस तरह से निकालेंगे या तरंग फंक्शन किस तरह से निकालेंगे, वो किस तरह से निकालेंगे, सभी को हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तभी हमें क्या मिल जाएगा, पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन मिल जाएगा। अच्छा, तो ये तरंग फंक्शन हम किस तरह से जोड़ देंगे, साई और जितने भी हमारे पास साई वन साई टू मान लो जितने भी आपने परमाणु ले रखे हैं उन सभी को हम क्या कर देंगे, उन सभी का तरंग तरंग फंक्शन जोड़ देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन मिल जाएगा। इसको हम कह रहे थे क्वेश्चन टू। नेक्स्ट हमारा क्या कह रहा है, अगले में कह रहा है कि दो संभावनाएं हो सकती हैं, भाई परमाणु के पास पता नहीं कौन से के पास इलेक्ट्रॉन एक है, कौन से के पास इलेक्ट्रॉन दो है। इस आधार पर हमें क्या मिल गए थे, दो फंक्शन मिल गए थे, साई वन और साई टू। इसको भी हमने नाम दे दिया था थर्ड और इसको हमने नाम दे दिया था फोर्थ। नेक्स्ट है कह रहा है कि जो पूरा सिस्टम है हमारा, सिस्टम के सत, अब हमें क्या करना है, पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन निकालना है, तो वो किस समीकरण से निकालेंगे, वो हम निकालते हैं साई इक्वल टू क्या होता है हमारा, C one psi one plus C two psi two. अब ये साई वन साई टू की वैल्यू आप उठा के यहाँ से रख दो थर्ड और फोर्थ समीकरण से, तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा जिसको आप नाम दे दोगे फिफ्थ समीकरण। नेक्स्ट कह रहा है सी वन सी टू क्या हमारे कोएफिशिएंट हैं, कौन से किसके हैं, हाइड्रोजन अणु के लिए, ठीक है। तो इनकी कंडीशन क्या है, सी हमारा जो है इनमें से एक हम किसी को एक बार नेगेटिव मान लेते हैं, ठीक है। अगर आप सी टू को पॉजिटिव मानोगे तो सी वन भी पॉजिटिव होगा। अब एक बार क्या करोगे, सी वन या सी टू किसी को एक बार नेगेटिव मान लो, ठीक है। जैसे इन्होंने क्या मान लिया है, इन्होंने सी टू को नेगेटिव मान लिया एक बार, ठीक है, एक बार दोनों प्लस के, एक बार एक नेगेटिव है सी टू। तो इस कंडीशन में हमें दो मान प्राप्त होंगे, एक में तो क्या होगा बीच में प्लस होगा और दूसरे में क्या होगा बीच में माइनस आ जाएगा, ठीक है, साई वन साई टू के बीच में। तो ये जो हमारी सेवंथ समीकरण है ये क्या है, कॉम्बिने सिमेट्रिकल एंड अनसिमेट्रिकल कॉम्बिनेशन को प्रदर्शित करती है। यही जो समीकरण है हमारी सेवंथ वाली, ये लास्ट वाली, यही क्या है, ये सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल कॉम्बिनेशन को प्रदर्शित करती है। जैसे अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन दोनों एक ही इलेक्ट्रॉनों का जो वितरण है, यानी कि उनका जो वितरण है वो सेम है, यानी कि दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही स्पिन के है, दोनों का चक्रण एक ही दिशा में है, तो इस तरह से इसको हम कहते हैं सिमेट्रिकल, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इस केस में बॉन्ड नहीं बनेगा, भाई दोनों की अगर सिमेट्री सेम होगी तो वहां पर बॉन्ड नहीं बनेगा। अच्छा, तो यहाँ पर बॉन्ड नहीं बनेगा, यही दिखा रहा है कि दोनों के बीच में माइनस का चिन्ह आ जाएगा और उनके बीच में बॉन्ड बनना संभव नहीं है। कह रहा है यदि ऊर्जा ई और हाइड्रोजन परमाणु अंतराणुक दूरी में ग्राफ खींचा जाए तो ग्राफ निम्नलिखित होगा। किस किस के बीच में, हाइड्रोजन अणु की अंतराणुक दूरी, भाई हाइड्रोजन अणु है हाइड्रोजन परमाणु अंतराणुक दूरी में ग्राफ खींचा जाए, भाई हाइड्रोजन परमाणु की मान लो बहुत दूर दूर हैं, तो इन दोनों को टक्कर कराने के लिए, इनका अणु बनाने के लिए हमें एक दूसरे को पास लाना पड़ेगा। जब पास लाएंगे तो इन दोनों की ऊर्जा कमेगी, जब ऊर्जा घटेगी तभी इनमें जो है बॉन्डिंग होगी और तभी ये अणु बनाएंगे। अगर ऊर्जा नहीं घटेगी तो इनके बीच में बॉन्ड बनना संभव नहीं है, ठीक है। बस यही दर्शा रहा है ये ग्राफ। ये जो आपका पूरा ग्राफ है वो सिर्फ यही बता रहा है कि जब हम दो दो दूर दूर दूरस्थ हाइड्रोजन परमाणु को एक साथ लाते हैं या नज़दीक लाते हैं तो और कंडीशन क्या होनी चाहिए कि उनका जो स्पिन है इलेक्ट्रॉनों का वो कैसा होना चाहिए, डिफरेंट, एक का ऊपर को तो दूसरे का नीचे को, ये कंडीशन भी होनी चाहिए तभी बॉन्ड बनेगा, ठीक है। जब हम दूर दूर के दो हाइड्रोजन परमाणु को साथ में एक पास लाते हैं तो उनकी अगर एनर्जी घट रही है, यानी कि निगेटिव में जा रही है, एक निश्चित मान से एनर्जी निगेटिव में जा रही है, तो उनके बीच में बॉन्ड बनना संभव है, अन्यथा उनके बीच में बॉन्ड नहीं बनेगा, ठीक है। तो बस यही बता रहा है आपका ये पूरा ग्राफ। ये जो लाइन है ये क्या बता रही है, आपकी एनर्जी को दर्शा रही है। यहाँ पर एक हमने पॉइंट ले लिया है जिसपे मान लिया है जीरो एनर्जी है, ठीक है। इससे अगर आप ऊपर चलते हैं इधर तो एनर्जी आपकी बढ़ती है, प्लस की होती जाती है धीरे धीरे। अगर आप इससे नीचे आते हैं, नीचे आने पर एनर्जी क्या होगी आपकी, माइनस की, निगेटिव हो जाएगी, ठीक है। तो ये लाइन ये लाइन क्या बताती है, ऊर्जा बताती है। ऊपर चलोगे तो ऊर्जा, एक निश्चित बिंदु से ऊपर चलोगे तो ऊर्जा बढ़ेगी, निश्चित बिंदु से नीचे आओगे तो ऊर्जा घटेगी। ये पॉइंट ये हमने मान रखा है, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी इसकी, ठीक। अब देखो ये एनर्जी, ये एनर्जी लाइन है हमारी पूरी, ठीक। मान लो अब माना यहाँ पर क्या है, हमारे हाइड्रोजन परमाणु है, क्या है, हाइड्रोजन परमाणु है, और इन दोनों हाइड्रोजन परमाणु का जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसा है, ये यहाँ देख लो एक बार, ये ऊपर ये ये इस हाइड्रोजन और ये दूसरा हाइड्रोजन हमारा, इसका इलेक्ट्रॉन ये है और दूसरे का इलेक्ट्रॉन ये है। कंडीशन ये होती कि इन दोनों के जो आ, आ, क्या नाम स्पिन है इलेक्ट्रॉन के वो अपोजिट होंगे। एक कंडीशन तो ये होगी जिसमें दोनों सेम सेम होंगे, एक में क्या होगा अपोजिट होंगे। बस ये दो ही कंडीशंस तो हैं जो हमने अभी पीछे देखी थी, ठीक है। तो अगर इन दोनों के ये दो अपोजिट अपोजिट होंगे तभी ये क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ में इंटरेक्ट हो जाएंगे, यानी कि बॉन्ड बना लेंगे, शेयर कर लेंगे, ठीक है। और इससे ऊपर ऊपर अगर मान लो ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, इनको पास में लाया जाए और इनके सिस्टम, इनका जो स्पिन है इलेक्ट्रॉनों का वो कैसा होगा, सेम, तो ये सेम स्पिन होगा इनका। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होगा। बॉन्ड बनने के लिए दो इलेक्ट्रॉनों का चक्रण कैसा होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए। तो इनको ये जो एनर्जी है ये हम हाइड्रोजन परमाणु को इधर ला रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन परमाणु को थोड़ा इधर ला रहे हैं। जैसे जैसे आप इधर लाते जाओगे तो एक कंडीशन वो होगी, जैसे मान लो पहले दूर दूर हैं, फिर क्या थोड़ा हम और पास पड़े, ये दोनों और पास आ गए, फिर थोड़ा और आप आगे बढ़ोगे फिर आप थोड़ा और आगे बढ़ोगे तो ये मान लो हाइड्रोजन हाइड्रोजन कुछ इस तरह से आ जाएंगे। अब आप थोड़ा और आगे बढ़ोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा कि जो हाइड्रोजन है ये हाइड्रोजन और ये दूसरा हाइड्रोजन, ठीक, दूसरा हाइड्रोजन हमारा लगभग इससे बहुत ज़्यादा ओवरलैप ओवरलैप कर चुका होगा। तो ये कंडीशन एक बहुत स्टेबल कंडीशन होती है जो कि बहुत कम, बहुत अधिक नेगेटिव ऊर्जा पे होती है, ठीक है, यानी कि बहुत कम ऊर्जा होती है इसमें। तो ये कंडीशन कैसी होती है, पॉसिबल होती है, यहीं पे आके बॉन्ड बनता है। और इस वाली दूरी को हम क्या कहते हैं, बॉन्ड लेंथ कहते हैं। यहाँ पे क्या कहते हैं, जहाँ बॉन्ड बनता है उस दूरी को हम क्या कहते हैं, यहाँ से बॉन्ड लेंथ कहते हैं, ठीक है। तो ये दूरी हमारी क्या हो जाएगी, बॉन्ड लेंथ हो जाएगी। इसके बाद ये फिर दोबारा से ऊर्जा क्या होती है, बढ़ती जाती है और ये दूर दूर और ये दूर दूर होते जाते हैं, ठीक है। तो यहीं पर बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, इनको पास पास लाते हैं, एनर्जी घटती है। तो इनमें देखो क्या होगा, दोनों स्पिन कैसे होंगे, अपोजिट होंगे। साई कैसे निकालेंगे हम, psi A one dot psi B two plus psi A two plus dot dot psi B A. ये हमारा क्या आ जाएगा, इस पूरे सिस्टम का तरंग फंक्शन आ जाएगा, ठीक है, पूरे फंक्शन। ये हमारा ए था, ये हमारा क्या है बी, ठीक है, एच ए और एच बी। तो यहाँ से हम दोनों का तरंग फंक्शन निकाल लेंगे, दोनों जुड़ जाएंगे। तो हमने जोड़ दिया psi A dot psi B और dot psi A dot psi B, ठीक है। इलेक्ट्रॉन आपको ध्यान रखना है, साई ए पे एक इलेक्ट्रॉन होगा तो उधर साई बी पे दूसरा एक इलेक्ट्रॉन होगा, यहाँ साई बी साई बी पे दो इलेक्ट्रॉन होंगे तो उधर साई बी पे एक इलेक्ट्रॉन, साई ए पे एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। ये कंडीशन आपको जैसे हमने अभी ऊपर देखा था। ये तो हो गई नीचे वाली लाइन, ठीक है, ये वाली। हम ऊपर वाली लाइन की बात करें जिसमें कि ऊर्जा हमारी पॉजिटिव की है, नेगेटिवली नहीं है। इसमें अगर हम दो हाइड्रोजन परमाणु को साथ साथ लाते हैं, ठीक है, जब ये साथ साथ आते हैं तो इनमें क्या होता है कि जो हमारी प्लस एक एनर्जी पॉइंट है, पोटेंशियल एनर्जी है, उसमें इनमें कोई ज़्यादा गिरावट नहीं देखी जाती है, ठीक है, यानी कि इनकी एनर्जी कम नहीं होती है निश्चित पॉइंट से। तो हम कह सकते हैं कि ये बहुत अधिक पास नहीं आते हैं, ठीक है। जैसे कि इसमें आपने देखा था बहुत अधिक ओवरलैप हो रहा था, ये अधिक पास नहीं आते हैं और इनका इलेक्ट्रॉन वितरण कैसा होता है, सेम स्पिन का होता है, इसलिए ये आपस में बंध नहीं बनाते हैं। जब बंध नहीं बनाएंगे तो इनको हम क्या करेंगे, ये तो इनका इसका सिस्टम का कुल का साई फंक्शन क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका साई एस इक्वल टू क्या आ जाएगा, psi A one dot psi B two minus psi A two dot psi B one. यहाँ पर बंध नहीं बनेगा। चक्रण कैसा है इनका, समान चक्रण है, ठीक है, चक्रण कैसा है, समान, इसलिए यहाँ पर बंध नहीं बनेगा। यहाँ पर चक्रण कैसा है, विपरीत, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर बॉन्ड बन जाएगा हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में, ठीक है। तो ये ग्राफ आपका यही दर्शाता है। कह रहा है पॉलिंग ने हिटलर तथा लंदन के सिद्धांत की दो आयनिक संरचनाएं प्रदर्शित कर सुधार किया था। किसने, पॉलिंग और हिटलर ने। इन्होंने कहा था कि जो हमारा अणु होता है उनकी वो आयनिक संरचनाएं भी हो सकती हैं, यानी कि जो बॉन्ड बनता है वो कंप्लीटली कोवेलेंट नहीं होगा, उसमें कुछ ना कुछ आयनिक करेक्टर भी पाया जा सकता है। ऐसा इन्होंने बताया था किसने, पॉलिंग ने और हिटलर ने। पॉलिंग ने हिटलर तथा लंदन के सिद्धांत, हिटलर और लंदन ने जो सिद्धांत दिया था इसमें कौन आ गए थे भी, पॉलिंग आ गए थे, ठीक है, जिन्होंने क्या बताया था कि दो आयनिक संरचनाएं प्रदर्शित कर सुधार किया और कह रहे हैं हाइड्रोजन अणु के दो आयनिक संरचनाएं दी। उन्होंने हाइड्रोजन अणु की दो आयनिक संरचनाएं भी दी थी जिसमें एक ही परमाणु पर दोनों इलेक्ट्रॉन सपोज किए गए हैं। जिनमें क्या माना है इन्होंने, ऐसा माना है कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं हाइड्रोजन हाइड्रोजन परमाणु में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो इन्होंने क्या माना था, इन्होंने ऐसा माना था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो एक ही परमाणु पर मान लिए थे। इन्होंने क्या कर दिया था, इन्होंने दोनों इलेक्ट्रॉनों को एक ही परमाणु पर मान लिया था और इसी आधार पर उन्होंने बताया था कि जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बनता है वो कैसा होता है, बहुत ही कम आयनिक होता है, ठीक है, कोवेलेंट होता ही होता है, साथ ही साथ उसका करेक्टर कैसा होता है, बहुत कम आयनिक करेक्टर भी उसका होता है। ये कब होता है, इन्होंने हाइड्रोजन परमाणु पे एक पे इलेक्ट्रॉन मान लिए थे दोनों, ये हमारा एक हाइड्रोजन परमाणु है जिसका इलेक्ट्रॉन नहीं है इसके पास, ठीक है, ये दूसरा हमारा हाइड्रोजन परमाणु जिसके पास इसका एक वन ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसका खुद का होगा और ये दूसरा माइनस का इलेक्ट्रॉन है ये इस वाले हाइड्रोजन का होगा, ठीक है। तो ये इसके इस केस में क्या बनेगा, इसी केस में हमारा जो H2 मॉलिक्यूल है वो आयनिक को आयनिकता को दर्शाता है, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं कि इसमें थोड़ा आयनिक करेक्टर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो मान लो ये आपका दे रखा है HA और ये क्या है आपका HB। तो मान लिया पहले ये जो HA है हमारा, इसके पास दोनों दोनों हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन इसी के पास है। ये जो वन इलेक्ट्रॉन है ये इसका खुद का है, ये जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है ये मान लो B हाइड्रोजन परमाणु का है, ठीक है। तो ये जो बी हाइड्रोजन परमाणु है इसका इलेक्ट्रॉन नहीं है इसके पास, इसने खो दिया तो इस पर कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा क्या है, हमने जो पहले एच एच ए परमाणु को एच बी परमाणु का इलेक्ट्रॉन दे दिया था, अब क्या करना है, एच बी परमाणु को ए परमाणु का इलेक्ट्रॉन दे दिया है, ठीक है। हमें पता नहीं है कि एच बी के पास ही है, एच ए के पास इलेक्ट्रॉन है, दो कंडीशंस होती हैं, ठीक है। मान लिया हमने पहले इसको दे दिया था, अब हमने क्या मान लिया कि जो एच ए का इलेक्ट्रॉन है वो एच बी के पास पहुंच गया, ठीक है। तो एच ए एच ए पे कैसा आ जाएगा, इस पे प्लस का चार्ज आ जाएगा, और एच बी पे कैसा आ जाएगा, ये जो वन इलेक्ट्रॉन है ये इसका खुद का है, ये दूसरा इलेक्ट्रॉन है ये कहाँ से आया, ये आया आपके एच ए परमाणु से, ठीक है। तो इसमें दो कंडीशंस आपको दिखाई दे रही हैं। तो अब पहले हमने देखा था संरचना फर्स्ट और सेकंड, अब ये कहा जाएगा संरचना फर्स्ट और सेकंड, अभी हमने ग्राफ में देखा था, अब ये हमारी थर्ड और इसको हमने क्या कह दिया संरचना फोर्थ, ठीक है। तो अगर हम बात करें संरचना थर्ड की, तो थर्ड जो हमारा सिस्टम है तीसरा, <clears throat> ये जो सिस्टम है सिस्टम है हमारे पास, इसका अगर हम तरंग फंक्शन की बात करेंगे तो तरंग फंक्शन थर्ड यानी कि साई थर्ड कितना आ जाएगा हमारे पास, तो साई थर्ड क्या आ जाएगा, साई थर्ड की अगर हम बात करें तो साई थर्ड इक्वल टू क्या आ जाएगा, साई ए वन, यानी कि जो एच ए है इस पे हमने क्या मान लिया साई ए वन डॉट क्या होगा हमारा psi A two, psi A one psi A two, जो हमने बिल्कुल पीछे लास्ट में पढ़ा था, शायद फर्स्ट इक्वेशन हो गई है।
ये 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 साई इक्वल टू क्या होता है, psi A dot psi B, ठीक है। तो इसी के आधार पर हम देखेंगे ये साई थर्ड क्या हो जाएगा, psi A one dot psi A two. अब ये जो साई ए वन है इसको हम क्या लिखेंगे, साई फोर्थ केस में क्या हो जाएगा, साई फोर्थ भी हमारा क्या हो जाएगा, साई बी वन। अब हमने बी को क्या दे दिया है, बी के पास अपना खुद का इलेक्ट्रॉन है, psi B two, psi B one psi B two, ठीक है। इसके बाद अगर हम टोटल इसके तरंग फंक्शन की बात करेंगे तो टोटल तरंग फंक्शन क्या आ जाएगा, psi A dot psi B, मतलब psi A dot psi B और psi B dot psi B, psi A dot psi A psi B dot psi B, इन दोनों का जो तरंग फंक्शन होगा वो क्या हो जाएगा। देखो पूरे सिस्टम का अगर आप तरंग फंक्शन तरंग फंक्शन निकालते हैं तो पहले क्या हो जाता है हमारा साई ए, दूसरा क्या हो जाएगा साई ए साई बी, जो हमने ऊपर निकाला था, ठीक है, इसको हमने वहीं से ले लिया है, ठीक है। ये देखो आपका आ गया psi A one dot psi B और psi A two dot psi psi B one, ये हमारा यहाँ पर था ऊपर, ये ये ये, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये यहाँ से ये आ जाएगा आपका टोटल। अगर हम उसकी बात करेंगे तो हमें पहले कितना मिल जाएगा, टोटल साई क्या हो जाएगा, psi A one psi B two. पहले दोनों हाइड्रोजन परमाणु हमने अलग अलग ले रखे थे, लेकिन इलेक्ट्रॉन उनके बंधु बंधु कर रखे थे, ठीक है। पहले का इलेक्ट्रॉन मान लिया था ये है, दूसरे पे मान लिया था ये दूसरा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, हाइड्रोजन। साई ए इस पे दूसरा इलेक्ट्रॉन आ गया, पहले साई ए पे पहला था, अब साई ए पे दूसरा इलेक्ट्रॉन आ गया और साई बी पे कैसा आ गया पहला, ठीक है। प्लस जो अभी हमारा थर्ड फोर्थ संरचना हमें ये मिली है, ये हमें क्या मिली है, थर्ड और फोर्थ संरचना है, ठीक है। इनका थर्ड प्लस फोर्थ, इनको हम ऐड कर देंगे। पहले हमने क्या, पहले हमने ऐड करा है पहली और दूसरी संरचना को, पहली प्लस दूसरी संरचना। अब टोटल फंक्शन निकालना है तो सभी जितनी संरचनाएं हमें प्राप्त हुए हैं सभी को हम ऐड कर देंगे, first plus second plus third plus fourth, इन सभी को ऐड कर दो तो ये हमें यहाँ तक क्या मिल जाएंगी, फर्स्ट और सेकंड संरचनाएं मिल जाएंगी, ठीक है। इसके आगे अगर हम बात करें, इसके आगे ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से ये जो प्लस हुआ है ये हमारी कौन सी कंडीशन है, थर्ड और फोर्थ। तो ये जो आपको लैम्डा दिखाई दे रहा है ये आयनिक करेक्टर को प्रदर्शित कर रहा है, क्या कर रहा है ये आयनिक करेक्टर को शो कर रहा है, ठीक है। इससे पता चलता है कि ये जो बॉन्डिंग फॉर्मेशन है यहाँ पर कैसा बनेगा, आयनिक करेक्टर होगा, ठीक है। इस कारण से जब इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन पे जब इलेक्ट्रॉन एक परमाणु पे नहीं होगा उसका दूसरे परमाणु पे होगा, जब इस कंडीशन में कैसा होगा, आयनिक बॉन्ड बनने की संभावना रहती है, ठीक है। तो ये थर्ड और फोर्थ इन दोनों को मिला दो, psi third plus psi fourth, तो साई वन हमारे पास ये आ गया और साई टू हमारे पास ये आ गया, साई थ्री हमारे पास क्या हो जाएगा, इनको दोनों को जोड़ दो, साई थ्री हमारे पास ये है इतना, psi A one dot psi A two, तो psi A one dot psi A two plus psi B one dot psi B two, ये आ गया हमारा थर्ड। तो ये जो हमारा इधर ये जो दर्शा रहा है आपको psi one plus psi one psi two, ये बता रहा है कि जो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है उसका लक्षण कैसा होगा, सहसंयोजी, यानी कि इलेक्ट्रॉनों के साझेदारी से बॉन्ड बना होगा, दोनों पे बराबर बराबर इलेक्ट्रॉन रहे होंगे, ठीक है। इस पे अपना एक इलेक्ट्रॉन रहा होगा और दूसरे हाइड्रोजन परमाणु पे भी एक इलेक्ट्रॉन रहा होगा, तब जो बंध बनेगा वो कैसा होगा हमारा, साझेदारी का, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, ये दिखाता हमें सहसंयोजक करेक्टर। लेकिन यहाँ पर ये जो बता रहा है आपको, इसमें हमने देखा था थर्ड में एक इलेक्ट्रॉन, एक परमाणु का इलेक्ट्रॉन जो है वो हमने किसको दे दिया था, एच बी परमाणु को, ये इसका खुद का है और ये इसका दूसरे इस वाले हाइड्रोजन परमाणु का है, तो भाई इस पे इलेक्ट्रॉन नहीं है, इस पे इलेक्ट्रॉन इसका चला गया, तो यहाँ पर कुछ प्लस और माइनस का चार्ज जो है जनरेट हो जाएगा। इसी कारण क्या हो जाएगा, इसका करेक्टर कैसा हो जाएगा, आयनिक लक्षण होगा इसका, ठीक है। तो यहाँ से पता चलेगा कि कब सहसंयोजी बंध बनेगा और कब आपका आयन आयनिक बॉन्ड बनेगा, ठीक है। इसीलिए इन्होंने बताया था कि यही कारण है कि जो हमारा अणु होता है हाइड्रोजन का, इसमें बहुत छोटा थोड़ा सा कैसा करेक्टर पाया जाता है, आयनिक करेक्टर पाया जाता है, ठीक है। यानी कि हाइड्रोजन परमाणु पे हल्का सा प्लस का और हल्का सा माइनस का चार्ज हो सकता है, ठीक है, अपोजिटली। साई एस, अगर हम सिस्टम की बात करें तो साई एस क्या हो जाएगा, psi covalent plus psi ionic, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, साई जो है वो हमारा कोवेलेंट हो जाएगा यानी कि संयोजक, प्लस साई हमारा कैसा हो जाएगा, आयोनिक। ये दोनों हमें ये कुल सिस्टम का जो है हमारे पास तरंग फंक्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ जो हमारा लैम्डा है वो क्या बता रहा है, आयनिक लक्षण की डिग्री, यानी कि आयनिक लक्षण को प्रदर्शित करता है। अब देखो कह रहा है समीकरण आठ जो अभी हमें प्राप्त हुई थी, ये हमने प्राप्त की थी समीकरण आठ psi equal to psi psi covalent plus psi ionic. ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि जो भौतिक महत्व है, समीकरण आठ का जो भौतिक महत्व है वो यह है कि जो हाइड्रोजन अणु को, हाइड्रोजन अणु की किसी संरचना द्वारा व्याख्या नहीं की जा सकती है। कह रहा है कि हाइड्रोजन अणु जो है उसकी व्याख्या हम किसी भी संरचना द्वारा नहीं कर सकते। अब तक हमने देखा था चार हमने अलग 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 कंडीशंस पढ़ी थी, लेकिन किसी ने पूरी तरह से हाइड्रोजन अणु की जो है व्याख्या नहीं की थी। यही कह रहा है कि इससे पता चलता है कि हाइड्रोजन अणु की व्याख्या हम किसी भी संरचना द्वारा नहीं कर सकते हैं। हाइड्रोजन अणु का वास्तविक संरचना चारों संरचनाओं का अनुनाद हाइब्रिड है। जो हाइड्रोजन अणु है अगर हम उसकी वास्तविक संरचना की बात करें तो वो क्या है, जितनी हमने चार कंडीशंस पढ़ी ऊपर उन सभी का हाइब्रिड स्ट्रक्चर है, यानी कि उन सभी को मिला के एक जो संरचना प्राप्त होती है उसी को हम क्या कहते हैं, हाइब्रिड, ठीक है। तो वही सभी आपस में मिलती जुलती हैं लगभग, ठीक। तो देखो हाइब्रिड संरचना मतलब किसी एक संरचना से हम उसी पर उसी अणु के सभी गुणों को प्रदर्शित नहीं कर सकते, इसलिए उसकी एक और संरचना होगी, एक और संरचना होगी, ये सभी संरचनाएं हमारी क्या कहलाती हैं, हाइब्रिड संरचनाएं कहलाती हैं, ठीक है। तो मान लो ये क्या है हमारा एच ए one H B two, ये हमारी क्या थी, संरचना वन थी, इसको हमने क्या माना था, संरचना वन। ये क्या है, H H A two H B one, ये हमारा संरचना दो आ रहा था। तीन में अभी हमने देखा था कि ये जो एच वन है, एच वन एच ए है, एच ए इसी के पास क्या है, दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, एच ए के पास वन और टू इलेक्ट्रॉन है। ये हमारी कौन सी आ रही थी, थर्ड कंडीशन से आ रही थी। फोर्थ कंडीशन में क्या था हमारा, एच ए के पास इलेक्ट्रॉन नहीं था तो एच बी के पास दोनों इलेक्ट्रॉन आ गए थे। ये चार कंडीशन हमें मिल गई थी, ठीक है, एक दो तीन और आपका ये चार। तो ये जो चारों कंडीशंस हैं, यानी कि इन चारों कंडीशंस को हम कह सकते हैं, ये क्या बताती हैं, ये बताती हैं हमें कि ये हाइड्रोजन परमाणु इन चारों कंडीशंस से गुजरता हुआ घूमता रहता है, यानी कि इन चारों कंडीशंस को कहीं ना कहीं हाइड्रोजन परमाणु लाई करता रहता है। अच्छा, तो ये तो हो गया डेरिवेट डेरिवेटिव और हमसे पूछा था BVT, ठीक है, क्या है। तो यहाँ तक हमारा जो है पहला खत्म हो गया। इसके बाद इसकी सीमाएं हैं, यानी कि BVT क्या कहती है उसके बारे में हम कुछ उसकी सीमाओं को देखते हैं। कह रहा है जो सह सहसंयोजी बंध परमाणु ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनता है। सहसंयोजी बंध होता है वो किससे बनता है, परमाणुओं के ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनता है, ठीक है। इन दोनों के इलेक्ट्रॉन पहले क्या होते हैं, नाभिक में पास पास आते हैं, तो इन दोनों नाभिक के बीच में इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। ये हो गई ओवरलैपिंग। दूसरा कह रहा है ऐसे ऑर्बिटल जिनमें इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन कैसे होंगे, पेयरिंग के इलेक्ट्रॉन होंगे। कैसे होंगे हमारे इलेक्ट्रॉन, पेयरिंग के होते हैं, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन, ये हमारा क्या हो गया, ऐसे ऑर्बिटल <clears throat> जिनमें इलेक्ट्रॉन युग्म में होते हैं, यानी कि पेयरिंग में होते हैं। बेस सहसंयोजी बंध नहीं बनाते हैं, ये बंध नहीं बनाएंगे, ठीक है, जो पेयर होंगे वो बंध नहीं बनाएंगे। बंध बनाने के लिए केवल एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा, एक का दूसरा चाहिए होगा हमें दूसरे ऑर्बिटल का। और कह रहा थर्ड ऐसे ऑर्बिटल, ये आपको चार पॉइंट तो कम से कम लिखने पड़ेंगे, ठीक है, पांच से चार पॉइंट आप लिख सकते हैं कोई भी। ऐसे ऑर्बिटल जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, बेस सहसंयोजक बंध बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो यहाँ पर कितने थे हमारे, दोनों पेयर थे, लेकिन दोनों पेयर ना होके अगर हम बात करें इनकी, इनको क्या कर दें, अनपेयर कर दें, तो ये बॉन्ड अपना बना लेंगे, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, ये दूसरे के साथ में बॉन्ड बना लेंगे। अच्छा, तो ये बॉन्ड बनाने के लिए अब रेडी है। और साथ ही साथ कह रहा है लेकिन इनका जो चक्रण है वो कैसा होना चाहिए, विपरीत, एक का उल्टा होगा तो दूसरे, एक का ऊपर को तो दूसरे का नीचे को, ये बात आपको ध्यान रखनी है, विपरीत चक्रण होना चाहिए, ठीक है, एक का ऊपर को तो दूसरे का चोंच नीचे को, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है ओवरलैपिंग एक्सटेंड क्षेत्र जितना अधिक होगा बंध उतना ही मजबूत होगा, यानी कि ओवरलैपिंग जितने ज्यादा क्षेत्र में होगी बॉन्ड उतना ही मजबूत होगा। अब देखो सिग्मा बॉन्ड कब बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है कि एस ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग से, तो ये केवल इतने ही क्षेत्र में ओवरलैपिंग होती है। और अगर हम बात करें पाई बॉन्ड की, तो पाई बॉन्ड पी ऑर्बिटल के पार्शली ओवरलैपिंग से होता है, ठीक है। इसको इस तरह से हम दिखा सकते हैं। तो यहाँ देखो दो बार इसमें ओवरलैपिंग हो रही है, एक यहाँ एक यहाँ। तो यहाँ पर जो बॉन्ड बनेगा वो वो कैसा होगा, पाई बॉन्ड होगा, ठीक है। यानी कि जितना ज़्यादा अधिक क्षेत्र ये घेरेगा उसके दौरान, ओवरलैपिंग के दौरान बॉन्ड उतना ही ज़्यादा आपका स्ट्रांग होगा, ठीक है, ये कह रहा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, सॉरी, अगला एग्जाम्पल है इसका, कह रहा है यदि ऑर्बिटल, यदि परमाणु ऑर्बिटल में एक से अधिक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित होते हैं, कैसे होते हैं, अयुग्मित, एक से अधिक इलेक्ट्रॉन, तो एक से अधिक बंध बनते हैं, एक से अधिक बंध, यहाँ पर बंध लिखा हुआ है, एक से अधिक बंध बनते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन के अंतिम कोश में तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए N2 में तीन बंध बनते हैं, क्योंकि ऑर्बिटल में तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। अब देख लो आप नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास कितना होता है, सात, one S two, two S two और टू पी आपका कितना आ जाएगा, टू पी आ जाएगा थ्री। तो पी में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं इसके, पी में तीन, और वो भी कैसे होते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन भरा रहता है आपका पी में। ये हो गया पहले नाइट्रोजन का। अब ये नाइट्रोजन अणु में दो नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन है ये, और दूसरे नाइट्रोजन का आप ऐसे लिख सकते हो एक दो, ठीक है। दूसरे नाइट्रोजन का ये देखो, इसमें भी कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तीन आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, सॉरी ये लो, इसमें भी आपके कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, एक यहाँ, दूसरा यहाँ और तीसरा यहाँ, ठीक है। तो ये हो गए आपके तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब ये तीनों, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ में बॉन्ड बनाएगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ में बॉन्ड बनाएगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ में बॉन्ड बनाएगा। तो कितने बॉन्ड बन गए भाई, तीन। इसलिए नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में कितने बॉन्ड होते हैं, तीन बॉन्ड होते हैं। तो ये आज का हमारा हो गया BVT क्या है और उसका जो डेरिवेटिव था वो भी हमने देखा था, किस तरह से इसको ड्राइव किया जाता है, किस तरह से इसको उत्पन्न किया जाता है और इसकी सीमाएं, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा, और अगर किसी तरह की आपको कोई दिक्कत परेशानी है तो आप प्लीज़ कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपको इसी का, ये जो आपने अभी पढ़ा है इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ फॉर्म अगर आप इसको चाहिए तो आपको इसी वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ को क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई सुचारू रख सकते हैं, ठीक है। किसी भी तरह के आपके पढ़ाई में कोई भी व्यवधान नहीं आना चाहिए, बने रहिए हमारे साथ, हम आपको सारा वो सब कराएंगे जो आपका पूछा जाता है BSc part one first semester में। इसके बाद अगर आपको चाहिए बीएससी सेकंड ईयर पार्ट सेकंड का, अगर आपको सेकंड ईयर का चाहिए, सेकंड सेमेस्टर का चाहिए, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हमारा पढ़ाया हुआ समझ में आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर, हमारे सेशन को लाइक कर दें, और अगर आप पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। Thank you.